Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, जो Rhinoplasty की जो मिथ सीरीज है उसमें आज हम डिस्कस करेंगे स्कार मार्क और nose, स्कार मार्क और Rhinoplasty. दोस्तों, बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये मिथ है और उस मिथ के डर के मारे वो जो है वो Rhinoplasty या nose surgery कराने से जो है वो डरते हैं। उनको ये लगता है कि अगर मेरी नाक की सर्जरी होगी तो मेरे नाक के ऊपर स्कार आएगा या निशान आएगा या चीरा आएगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पहले दिए गए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोस की आपको जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, जैसे आप सबको पता है, Rhinoplasty that means rhinoplasty is a nose job. एक Nose Job है जिसमें अपने nose को reshape and resize according to your rest of the facial features के साथ ठीक किया जाता है। दैट मीन्स आपके nose को आपका जो रेस्ट ऑफ द फेस है उसका जो है फीचर्स हैं उसके उसको समायोजित किया जाता है। This is the Rhinoplasty. ये जो Rhinoplasty है, आइदर दिस इज कॉस्मेटिक, यानी ये कॉस्मेटिक के लिए भी होती है और ये फंक्शनल के लिए भी होती है। अब जो Rhinoplasty दोस्तों जो हम करते हैं, Rhinoplasty करने के दो अमूमन तरीके होते हैं। एक एंडोनेजल अप्रोच होती है, एक ओपन अप्रोच होती है। दोस्तों, एंडोनेजल जो अप्रोच होती है उसमें नाक का जो ये जो हिस्सा होता है उसमें अंदर की तरफ जो है इसको इंसिजन लगाया जाता है। एक छोटा चीरा लगा के ये जो स्किन का जो एनवलप है इसको ऊपर उठा लिया जाता है और अंदर जो भी वर्क करना है वो किया जाता है। This is the endonasal approach of Rhinoplasty. दूसरी है दोस्तों open approach of Rhinoplasty. Open approach जो Rhinoplasty है उसमें ये जो दोनों चीरे अंदर वाले सेम लगते हैं, लेकिन इन दोनों चीरे को मिला के नाक का ये जो कोलुमेला पोर्शन है उसमें एक चीरा और लगाया जाता है, जिससे वो दोनों इंसिजन को मिला के इस स्किन को पूरा ऊपर उठा के और अंदर जो है वो रेस्ट ऑफ जो nose की विकृति है उसको ठीक किया जाता है। नाउ दोस्तों, जो एंडोनेजल जो मेथड है उसमें आपके nose की जो लिमिटेड डिजीज है वो ही उसके करेक्ट कर सकते हैं। ओपन जो अप्रोच है उसमें nose की जो है टिप की या वो जैसी भी है या पहले का रिवीजन है या बहुत जो है एक्सट्रीम विकृति है उसको भी ठीक कर सकते हैं। बट दोस्तों, सर्जरी के बाद जब उसको उस nose को जब वापस सूचर किया जाता है तो दोस्तों इसमें जो सूचर्स होते हैं वो करीब seven zero six zero Vicryl Rapids, that means आप ये मान के चलिए बाल के जैसे सूचर्स होते हैं जो यहाँ पे लगते हैं एंड nose के ऊपर एक प्लास्टर लगाया जाता है। सो टेन डेज बाद whenever the patient come then nobody can recognise.
आपको ना कोई चीरे का निशान दिखता है एंड ना कोई जो है उसमें टाँके का निशान दिखता है, कोई रिकग्नाइज नहीं कर सकता। बट इम्पोर्टेंट थिंग, जो आपका सर्जन की जो स्किल है वो बड़ा निपुणता से वो सूचर्स लगाए जाने चाहिए, हाई मैग्निफिकेशन में, लूप में, और अच्छे क्वालिटी के सूचर्स, और वो जो आपके जो मार्जिन्स हैं जिससे हमने nose को ओपन किया है, that should be properly approximated. तो आपको टेन डेज बाद कोई रिकग्नाइज नहीं हो सकता। सो दोस्तों, ये दिमाग से मिथ निकाल दीजिए कि nose जब सर्जरी की जाती है, राइनोप्लास्टी की जाती है, तो नाक के बाहरी हिस्से में आपका जो चीरे का निशान या स्कार का निशान नहीं होता। बहुत बार कुछ कंडीशन में जब patient, when a person patient have a extreme tendency to develop the scar, कुछ लोग ऐसे होते हैं दोस्तों जिनको क्या है स्कार टेंडेंसी होती है, जैसे कहीं पे भी उसके बचपन में लगी है, कहीं पे उसके चोट लगी है, तो उसको क्या स्कार टेंडेंसी होता है। कुछ ऐसे लोगों को अगर मान लो स्कार बनता है तो वो क्या है कि पेशेंट डॉक्टर को बताता है या डॉक्टर को पता लग जाता है, तो उसमें कुछ मेडिसिन्स, कीनाकोर्ट्स ऑइंटमेंट, इंजेक्शंस वगैरह वहाँ पे लगाया जाता है। बट वो बहुत कोई लाखों आदमियों में एक आदमी का, अमूमन अदरवाइज जो है राइनोप्लास्टी के बाद अगर अच्छे तरीके से उसको बंद किया जाता है तो स्कार या निशान ऐसा नहीं होता। सो दोस्तों, ये अपने को दिमाग से निकाल देना चाहिए। अगर आप कोई या आपके कोई रिलेटिव या जानने में कोई नाक की विकृति से पीड़ित है और वो इसके कारण इलाज नहीं करा रहा कि उसके nose पे कोई निशान या चीरा लग जाएगा, तो ये दिमाग से मिथ निकाल के उसको अपना इलाज कराना चाहिए। सो दोस्तों, I hope this information is useful for you. You can share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness about this myth of the uh, rhinoplasty surgery, about the scar mark. Thank you.